एक दौर था जब बिहार के मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव थे तो वो लोगों के पास ऐसे ही चले जाते थे। मुख्यमंत्री होते हुए वो जब गाड़ियों से सड़क पर निकलते थे तो अचानक किसी पनवारी के किनारे अपना गाड़ी खड़ा करवा देते थे, उसके पास चले जाते थे और फिर पान खा करके वापस लौट जाते थे। लालू यादव का ये रूप जो है लोगों को खूब भाता था, खूब पसंद आता था। और आज का दौर है कि लालू प्रसाद यादव बीमार हैं और बीमार होने के कारण वो घर से जल्दी निकलते नहीं है। अभी हमने पिछले ही दिनों खबर किया था कि लालू प्रसाद यादव एम्स में भर्ती हुए थे, उसके बाद वहां से जांच करवा करके वो वापस लौटे तो मुकेश सहनी के घर गए और उसके बाद लालू प्रसाद यादव कल जो है मरीन ड्राइव पहुंच जाते हैं। Patna के मरीन ड्राइव पर पहुंचते हैं, वहां जाते हैं लालू प्रसाद यादव, गुलाब जामुन खाते हैं, कुल्फी खाते हैं और उसके बाद वहां के लोगों के साथ फोटो वोटो खिंचवा करके वापस से अपने आवास पर लौट जाते हैं। अब लालू प्रसाद यादव के प्रशंसकों के लिए ये बड़ी खुशी की बात होगी कि लालू प्रसाद यादव धीरे धीरे ठीक हो रहे हैं, क्योंकि दो साल पहले लालू प्रसाद यादव का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था और उसके बाद से लालू प्रसाद यादव जो है वो घर से बहुत कम निकलते थे, चुनावों में भी बहुत कम एक्टिव दिखते थे। हालांकि राष्ट्रीय जनता दल का जितना भी कार्यभार है वो सब संभाल रहे हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष राष्ट्रीय जनता दल के लालू प्रसाद यादव हैं और लालू प्रसाद यादव ही डिसाइड करते हैं कि किसको टिकट दिया जाएगा, कौन कहां से चुनाव लड़ेगा। और इसके बाद तेजस्वी प्रसाद यादव भले ही सर्वे सर्वा हो राष्ट्रीय जनता दल के, लेकिन अभी भी हुक्म जो है लालू प्रसाद यादव का चलता है। और लालू प्रसाद यादव के कारण जो है जब वो मरीन ड्राइव पर पहुंचे तो भारी संख्या में लोगों की भीड़ जुट गई। लालू प्रसाद यादव अपनी गाड़ी से नहीं उतरे, क्योंकि गाड़ी से उतरते तो हो सकता था कि भीड़ और बढ़ जाती और फिर सुरक्षा को लेकर के तमाम चीजों पर प्रश्न चिन्ह खड़ा होने लगता। इसलिए लालू प्रसाद यादव जो है अपनी गाड़ी में ही बैठे रहे। वहां पर उनको गुलाब जामुन सर्व किया गया, उसके बाद उनको कुल्फी खिलाया गया। अब लालू प्रसाद यादव का फोटो जो है सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, लोग खूब उसको शेयर कर रहे हैं और लालू प्रसाद यादव के जितने भी प्रशंसक हैं वो इस बात को लेकर के आश्वस्त हो रहे हैं कि लालू प्रसाद यादव जो है बिहार विधानसभा चुनाव 2025 से पहले बिल्कुल ठीक हो रहे हैं और उसके कारण बिहार विधानसभा चुनाव 2025 में लालू प्रसाद यादव जब अपना 100% देंगे तो राष्ट्रीय जनता दल के लिए ये लड़ाई बेहद आसान हो जाएगी। आप इस बात को समझिए कि लालू प्रसाद यादव को मेडिकल ग्राउंड पर ही बेल भी मिला है। लालू प्रसाद यादव को अक्सर हॉस्पिटल ले जाया जाता था जांच करवाने के लिए और उसके कारण जब उनकी हालात ज्यादा बिगड़ने लगी तो फिर जेल से उनको छुटकारा दे दिया गया, बेल दे दिया गया। और अब लालू प्रसाद यादव धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो रहे हैं, एकदम बिल्कुल स्वस्थ हो रहे हैं और इस कारण से उनके प्रशंसकों के बीच इस बात की बहुत खुशी है कि लालू प्रसाद यादव एक बार फिर से पुराने रूप में आ रहे हैं और लालू प्रसाद यादव फिर से जब एक बार पुराने अंदाज में लौटेंगे तो फिर बिहार की राजनीति में लोगों को मजा आएगा। मजा इसलिए आएगा क्योंकि बिहार की राजनीति में से अगर लालू यादव को हटा दिया जाए तो शायद बिहार की राजनीति राजनीति जैसी नहीं लगती है। और इस कारण से लालू प्रसाद यादव के प्रशंसक ही नहीं बल्कि दूसरे भी जो लोग हैं, विरोधी जो है, वो भी इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि कब लालू प्रसाद यादव बिल्कुल ठीक हो जाएं और ठीक होकर के वापस से अपना पुराना अंदाज में आ जाएं। अब लालू प्रसाद यादव कब तक अपने पुराने अंदाज में लौटेंगे ये तो नहीं पता, लेकिन अभी लालू प्रसाद यादव की मरीन ड्राइव की फोटो जो है खूब वायरल हो रही है, जिसमें वो लोगों के साथ फोटो भी खिंचवा रहे हैं, गुलाब जामुन और आइसक्रीम का लुत्फ भी उठा रहे हैं। अब लालू प्रसाद यादव बिल्कुल स्वस्थ हैं और इस कारण से लोगों को इस बात का और अंदेशा जगा है कि अब लालू प्रसाद यादव हो सकता है कि विधानसभा चुनाव में बड़ी तैयारी करें और पूरी मजबूती के साथ मैदान में उतरें। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।